आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गुड़ वाली नारियल laddu की रेसिपी। चीनी वाले नारियल laddu की रेसिपी मेरे चैनल पे है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप एक बार इस गुड़ वाले रेसिपी को बना के देखें, ये हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो इसके लिए मैं यहाँ पे 2 cup घिसा हुआ नारियल ले ली हूँ। नारियल को छिलका निकाल के उसको अच्छे से मैं ग्रेट करके ले ली हूँ। अब हम लोग यहाँ पे ले लेंगे गुड़। तो मैं यहाँ पे जितना नारियल ली हूँ उतना ही गुड़ ली हूँ। 2 cup नारियल के लिए 2 cup गुड़। गुड़ को मैं इस तरह से तोड़ के ले ली हूँ। आप चाहे तो गुड़ का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले गुड़ को हम लोग मेल्ट करेंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक पतीला ले ली हूँ। इसमें डाल देंगे 3/4 cup के करीब पानी। पानी हमें उतना ही डालना है जैसे गुड़ हम लोग का अच्छे से मेल्ट हो जाए। अब इस पानी में डाल देंगे हम लोग का गुड़ को। गैस का फ्लेम को बिल्कुल धीमा रखेंगे, नहीं तो गुड़ नीचे से जल सकती है। अब इस तरह से चलाते हुए गुड़ को मेल्ट कर लेंगे। इसका हमें बस गुड़ का सिरप बना लेना है, कोई एक तार दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। अच्छे से बस मेल्ट हो जाए उतना ही देर तक पकाना है। तो इस तरह से मिलाते हुए 2 से 3 मिनट में हम लोग का गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं 2-3 मिनट में गुड़ हम लोग का अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब गुड़ में बस अच्छा सा एक उबाल आ जाए उतना ही देर तक हमें पकाना है। तो आप देख सकते हैं गुड़ में अच्छा उबाल आ गया है। अब हम लोग इसको निकाल लेंगे और चलेंगे laddu बनाने के प्रोसेस में। तो मैं यहाँ पे एक कढ़ाई ली हूँ। कढ़ाई में डाल देंगे 1 से 1.5 छोटी चम्मच घी। घी डालने के बाद इसमें डाल देंगे नारियल। तो हमें नारियल को घी में भून लेना है बस 2 से 3 मिनट के लिए। इससे घी का अच्छा फ्लेवर नारियल में आ जाता है और हम लोग का laddu बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो नारियल डालने के बाद इस तरह से मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम पे नारियल को थोड़ा देर के लिए रोस्ट कर लेंगे ताकि उसमें घी का फ्लेवर आ जाए। आप चाहे तो इस प्रोसेस को स्किप करके डायरेक्ट गुड़ के सिरप में भी नारियल को डाल के उसको बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा नारियल को भून ले रही हूँ ताकि उसमें अच्छा सा एक टेस्ट आए। तो इस तरह से नारियल को 2 से 3 मिनट तक अच्छे से भून लेने के बाद इसमें हम लोग गुड़ को डालेंगे। तो गुड़ को डालने से पहले गुड़ को छान के डालेंगे क्योंकि गुड़ में इम्प्योरिटीज़ वगैरह अगर होगा तो वो निकल जाएगा। तो इस तरह से एक छन्नी की मदद से गुड़ को छान लेंगे। गुड़ को डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम पे हम लोग 5 से 7 मिनट तक पकाएंगे। ध्यान रहे कि इसको अच्छे से मिक्स करते हुए पकाना है, नहीं तो नीचे से नारियल और गुड़ जल सकता है। तो इस तरह से चलाते हुए इसको पकाएंगे। मैं आपको गुड़ की मिठाई बनाने का बहुत ही आसान तरीका बता रही हूँ ताकि आप घर में आसानी से इसको बना सकें। इसमें कोई एक तार दो चार की चाशनी नहीं बनानी है, डायरेक्ट गुड़ को नारियल के साथ इस तरह से पकाना है। तो इस तरह से चलाते हुए 5 से 6 मिनट तक पकाएंगे तो आप देखेंगे कि नारियल अपना पानी को रिलीज की है। इस स्टेज पे हम लोग डाल देंगे 1/4 छोटी चम्मच इलायची का पाउडर। इलायची का पाउडर डालने से इसमें बहुत ही अच्छा एक फ्लेवर आता है, टेस्ट आता है। और इसको अच्छे से मिक्स करके 4 से 5 मिनट तक पका लेंगे। तो थोड़ा देर पकाने के बाद आप देखेंगे कि गुड़ का जो कलर है वो बिल्कुल अच्छे से चेंज हो गया है। इसका बहुत ही एक अच्छा सुनहरा सा कलर आया है। आप देख सकते हैं नारियल पहले से काफ़ी गाढ़ी हो गई है और इसमें एक स्टिकीनेस आया है। अब गैस का फ्लेम को लो करेंगे और लो फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए 2 मिनट और पका लेंगे।
दो मिनट पका लेने के बाद थोड़ा सा मिक्सचर को इस तरह से एक प्लेट में लेंगे और थोड़ा सा ठंडा होने का वेट करेंगे। इसको लगातार चलाते हुए रहेंगे, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। जैसे ही हम लोग का जो मिक्सचर है थोड़ा सा ठंडा होगा, तब हम लोग हाथ में इस तरह से लेके देखेंगे। अगर वो laddu शेप में बन रहा है, इसका मतलब हम लोग का जो मिक्सचर है वो बन के तैयार है। तो ये हम लोग का laddu बन रहा है और मिक्सचर जैसे जैसे ठंडा होगा वो गाढ़ी भी होती जाएगी और उसका जो स्टिकीनेस है वो कम होता जाएगा। तो इससे ज़्यादा अगर हम लोग इसको पकाएंगे तो ये हार्ड हो जाएगा। तो अब हम लोग इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट को तेल से या घी से ग्रीस कर लें ताकि वो नीचे से चिपके नहीं। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा हार्ड laddu चाहिए तो आप इस स्टेज में दो मिनट और पका सकते हैं। मुझे थोड़ा सॉफ्ट laddu चाहिए, इसलिए मैं इसको इस स्टेज में निकाल के इसका laddu बना लूँगी। तो ये देखिए मैं सारा जो मिक्सचर है उसको निकाल ली हूँ। अब एक चम्मच की मदद से इसको थोड़ा सा मिक्स करते रहेंगे ताकि वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए, तब हम लोग उसका laddu बनाएंगे। जैसे ही वो हल्का सा ठंडा हो जाएगा तब हाथ से हम लोग थोड़ा सा मिक्सचर को उठाएंगे और उसका laddu बनाएंगे। तो पहले हाथ को क्लीन कर लेंगे, उसके बाद हाथ में थोड़ा सा घी लगा लेंगे ताकि जो मिक्सचर है वो हाथ में चिपके नहीं। घी को अच्छे से लगा लेने के बाद थोड़ा सा मिक्सचर को उठाएंगे और इसको laddu शेप में बनाएंगे। तो इस तरह से ये थोड़ा सा गर्म है तो थोड़ा सा आपको इस काम को जल्दी जल्दी करना होगा, नहीं तो आपका जो laddu है वो अच्छे से बंधेंगे नहीं अगर मिक्सचर ठंडा हो जाएगा। तो ये देखिए मैं इस तरह से एक laddu को बना ली हूँ और ये अभी बहुत गर्म है इसलिए बहुत सॉफ्ट है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा वो ऐसे ही थोड़ा सा ये हार्ड हो जाएगा।
तो ये देखिए मैं एक laddu को बना ली हूँ और इसी तरह से बाकी जो हम लोग का laddu है उसको बना लेंगे। तो आपने देखा गुड़ का laddu बनाना कितना आसान है। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें और अगर ट्राई करने के बाद पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।